हुआ है if one of the zeros of quadratic polynomial this is minus 3 ठीक है मतलब इसका एक जिरू जो है वो है minus 3 तो k की value find then find the value of k तो देखते k-1 x square plus kx plus 1 ठीक और इसका 1 0 जो दिया है वो दिया है minus 3 तो जब भी minus 3 दिया है तो हम रिखेंगे on x is equal to minus 3 equation should be equal to 0 तो हम इसको रखेंगे तो minus 3 x की जिए रखेंगे minus 3 का square और जो k-1 है वो ऐसे ही रहेगा है क्योंकि हमें x की जिए minus 3 रखना है plus k ऐसी रहेगा x की जिए minus 3 plus 1 और यह किसके बराबर आना चाहिए 0 क्योंकि equation में दिया ही है कि यह इसका एक zeros है zeros का मतलब इसका एक answer है answer रखने पर 0 आना चाहिए से इसक्वार ठीक है तो यहाँ स्क्वार होगा हाँ ठीक है फिर आगे क्या हो गया कि हम जब खोलेंगे तो यह minus 3 एक बार के के पास जाएगा तो जाएगा minus 3K minus 3K plus 3 plus 1 equal to 0 minus 3K और minus 3K यह यही अला है तो हो जाएगा minus 6K plus 4 equal to 0 तो minus 6K is equal to 2 हो जाएगा यह plus 4 बराबर के इधर जाएगा तो minus 4 तो K is equal to minus 4 upon minus 6 minus से minus कर जाएगा 224, 236 यानि K is equal to 2 हो आगया 2 upon 3 और 2 upon 3 कौन सा है answer number C is the right answer ठीक है यह पहला question हो गया दूसरा question क्या है दूसरा question है कि if the line given by 3X plus 2KY is equal to 2 and 2X plus 5Y plus 1 equal to 0 यह दूनों ही line parallel है तो parallel होने पर के की value बताईए तो याद करिए कि दो line parallel होते है parallel होने पर क्या होता है a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 और does not equal to c1 upon c2 तो हम छोड़ देंगे क्योंकि हम a1 upon a2 और b1 upon b2 से ही हो जाएगा actually होता है does not equal to c1 upon c2 ठीक है लेकिन हम a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 लेंगे है जैसे इस पहले वाल equation में equal to 2 दिया है तो standard form में करने के लिए यहां से हम equal to 2 को बराबर के इधर लाएंगे तो minus 2 equal to 0 हो जाएगा ठीक है अब a1 की value क्या है 3 तो 3 upon 2 b1 की value है 2 और b2 value है 5 और b1 की value है 2k क्योंकि coefficient of y देखेंगे ठीक तो अब में k की value निकालनी है तो क्या हो जाएगा कि यह 5 इधर साइट से divide से जाएगा तो multiply में हो जाएगा 3 into 5 और यह 2 जो है इधर साइट जाएगा तो divide में हो जाएगा 2 into 2 is equal to k तो हो जाएगा 3 5 जाब 15 upon 2 2 जाब 4 यह हो जाएगी k की value तो 15 upon 4 कौन सा answer number C is the right answer ठीक अगला question है question number 3 कि the quadratic equation 2x square minus 3 root 2x plus 9 upon 4 is equal to 0 has two distinct root, equal root, no root या more than two root तो पहले हम एक formula जानते हैं जो root पता करने के लिए होता है डिस्क्रिम्नेंट, डिस्क्रिम्नेंट अगर 0 से बड़ा है तो होता है two real root two real root ठीक है two real root और distinct होते हैं ठीक है distinct अगर d जो है 0 से छोटा है ठीक है तो no real root, no real root root यानि वही answer ठीक और अगर d is equal to 0 है तो हो जाएगा two equal root equal root ठीक तो अब हमको क्या करना है equation ये दिया था question number 4 में equation ये दिया था तो हम पहले देखेंगे d क्या है actually में d क्या है तो d होता है b square minus 4ac ठीक तो हमें b square minus 4ac निकालना पड़ेगा ये क्या है d अब b क्या है तो जो भी equation दिया होता है तो coefficient of x होता है a coefficient of x square होता है a coefficient of x होता है b और constant term होता है c ठीक तो हम रख देंगे b की जिएगे क्या रखना पड़ेगा b की value है minus 3 root 2 तो b की value है minus 3 root 2 chi square minus 4 into a a की value क्या है 2 ठीक और c की value क्या है 9 upon 4 तो करके देखेंगे तो हो जाएगा 3 3s are 9 और minus का square तो minus और root 2 का square होता है 2 तो 9 into minus ये 4 से 4 कर जाएगा और 9 2 जा 18 ठीक तो यहाँ पर हो जाएगा 9 2 जा 18 minus 18 और 18 में से 18 गया 0 तो हमने क्या बोला था कि अगर discriminant जो है 0 के बराबर आ रहा है तो 2 equal root होगा तो 2 equal root कौन सा option number B is the right answer 2 equal root ठीक है हाँ बताइए यहाँ पर तो 2 x square है हमने कहा coefficient of x square जो equation होता है वो हमेशा ax square plus bx plus c के form में होता है ठीक तो यह जो होता है बस यही a होता है x square और x नहीं लेता है ठीक है इसी तरह b में भी तो हमने x नहीं लिया है ना सिर्फ coefficient of x square यह a होता है अगला है question number यह question number था 4 है ना तो sorry question number यह 3 था यह question number 3 था ठीक अब question number 4 देखे question number 4 कह रहा है the quadratic equation 3x square plus 4 root 3x plus 4 same question है अब इसमें भी हमें क्या पता करना होगा पहले तो पता करना होगा d क्या है ठीक तो d क्या होता है b square minus 4ac जानी कि b क्या है बताओ इसमें यह है b यह है c और यह है a और हमेशा हम जो भी लेंगे वो उसके sign के साथ लेंगे तो b की value है 4 root 3 का square minus 4 a की value है 3 और c की value है 4 ठीक जानी 4 फोर्जा 16 root 3 का square होगया 3 minus 4 ती जा 12 और 12 फोर्जा 48 ठीक अब यहाँ पर बुझाएगा 16 जा 48 minus 48 और 48 में से 48 गया 0 तो हमने अभी भी बताया कि जब d 0 के बराबर आ जाए जब d 0 के बराबर आ जाए तो 2 equal root होंगे तो 2 equal root इसका मतलब 2 equal root is the answer number b 4th question के लिए क्या होगया answer number b होगया right answer ठीक है अब question number 5 बहुत अच्छे से देखना कह रहा है the nth term of an ap is 7 minus 4n and the common difference is minus 4 nth term nth term जो दिया है वो है 7 minus 4n and common difference d जो है वो है minus 4 ठीक तो अब reason क्या है पहले तो यह assertion हो गया तो हम पहले चेक करते हैं कि क्या common difference 4 है की नहीं तो हम जानते nth term के लिए formula होता है a plus n minus 1 into d actually यह तो formula होता है लिकिन यहाँ पर formula नहीं यहाँ पर simple हम देखेंगे nth term अगर 7 minus 4n है तो first term क्या होगा first term होगा 7 minus 4 into 1 यानि 7 minus 4 यानि होगा 7 में से 4 गया कितना गया 3 है ना और second term क्या होगा 7 minus 4 into 2 यानि 7 minus 4 गया 8 और 7 में से 8 गया कितना होगा minus 1 ठीक है फिर third term क्या होगा 7 minus 4 into 3 7 minus 12 और 7 में से 12 गया तो क्या होगा बताई जल्दी 4 minus 4 यह ना क्योंकि बड़ा है 12 अब हम देखेंगे common difference common difference क्या होता है जो second term होता है उसमें से first term को minus करते हैं तो second term minus first term चाहें तो यहाँ पर बतलब पीछे ओले term में से आगे ओले को minus करते हैं तो इसको हम देखेंगे minus 1 minus 3 क्या रहा है minus 4 ठीक दूसरी आले को देखते है second term में से first term को minus करेंगे तो minus 5 और minus minus 1 ठीक है क्योंकि minus कर रहे हैं तो यहाँ पर plus का 3 था तो इस दी हो गया ठीक है तो बताओ कितना हो जाएगा minus 5 minus plus 1 कितना हो जाएगा minus का 4 बता रहे हैं जो बड़ा होता है उसका sign लगता है तो common difference तो सेम आ रहा है assertion सही है assertion सही है अगला इसमें क्या कर रहा है कि common difference of AP D is equal to N plus 1 minus N तो देखेंगे क्या यह होता है तो common difference एक बार यह भी करके देख लेते हैं कि D is equal to A N plus 1 minus A N तो D actually हमारा A N term क्या था A N था 7 minus 4 N तो A N plus 1 क्या हो जाएगा 7 minus 4 N plus 1 जहाँ पे N है वहाँ पर N plus 1 कर देगे ठीक तो 7 minus 4 N और minus minus यह जब एक बार इसके पास जाएगा एक बार इसके पास जाएगा तो minus का 4 तो 7 में से 4 गया कितना हुआँ 3 minus 4 N और D निकालना है तो A N plus 1 term यानि 3 minus 4 N minus A N term यानि 7 minus 4 N minus करेंगे तो 3 minus 4 N minus 7 और minus minus plus 4 N 4 N से 4 N कटा और 7 में से 3 गया तो बड़ा 7 है इसलिए minus का 4 तो yes, assertion भी सही है reason भी सही है इसका मतलब ये एक formula भी है कि अगर कोई A N term दिया है या Nth term दिया है तो हमें D निकालना हो तो हमें A N plus 1 minus A N करना है और simple अभी भी मिनलता है था D क्या होता है D होता है second term minus first term ठीक है? first term तो कोई भी पीछे वाले term में से पहले term को minus कर देंगे तो D आ जाएगा तो बस इसमें assertion और reason दोनों ही सही है तो क्या हो जाएगा? both assertion and reason are true and reason is correct explanation of A तो क्या है तो क्या है तो क्या है बहुत दिहां से देखना question no.6 है two poles of height 6 meter and 11 meter stand vertically upright on the plain ground if the distance between their foot is 12 meter then the distance between their top is तो देखिए हमें क्या करना है? इसको question no.6 है two poles height 6 meter and 11 meter एक हम यहाँ पर pole कर दे रहे है यह 6 meter का है ठीक और एक यहाँ पर pole कर दे रहे है यह 11 meter का है दोनों upright खड़े है प्लेन पे ground और distance इनके बीच का है 12 मतलब इनके बीच का distance जो है 12 meter है ठीक है ना? तो कह रहा है find the distance between the top हमें यह निकालना है यह distance निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे? इनका नाम देते हैं माल लेते हैं एक pole है यह A B और एक pole है यहाँ पर C D जहां से हमें यह distance निकालना है A C तो हम यहाँ से एक line draw कर लेंगे अगर यह 12 है तो यह line parallel draw करेंगे तो यह भी 12 होगा meter बिल्कुल होगा ठीक? और यह पूरा अगर 6 है यहाँ से यहाँ तक 6 है तो जब हमने parallel line draw किया है और यह upright थे ही तो यह हमेशा याद रख लिजे कि यह side A B हमेशा यह इस पर मान लेते point E है ED के बराबर हो जाएगा यानि ED भी 6 हो जाएगा क्यों? क्योंकि यह एक rectangle बन जाएगा अब बचा हुआ CE की value क्या होगी? CE की value 11-6 क्योंकि पूरा 11 में से 6 हटा देंगे तो 11 में से 6 गया कितना बचा? 5 ठीक अब देखो एक triangle हमें इस तरह से मिल गया जिसमें CE और A है हमें AC निकालना है और CE की value है 5 AE की value है 12 ठीक? या तो इसमें हम पाइथागुरस लगा देंगे और या तो पाइथागुरस ही लगाएंगे तो पाइथागुरस ही लगाएंगे AE की value क्या है बताओ 12 12 square और EC की value 5 square तो AC square is called to 144 प्लस 25 तो AC square is called to 169 और ये जो 169 होती है किस की value होती है जो है अंडरूड में 13 की value यानि AC is called to हो जाएगा अंडरूड क्योंकि square हटेगा तो root लगेगा और यह हो गया 13 cm यानि 13 cm तो पूछा जाएगा कि इनके top के बीच का distance कितना है 13 cm ठीक अगला question question number question number 7 ठीक है तो question number 7 क्या है बहुत इच्छा question है ABC एक triangle है और ABC triangle में DE parallel है BC के ठीक पहले तो एक triangle बना लेते हैं triangle इधर बनाते हैं ABC और जो एक DE है यहाँ से DE यह parallel है BC के हमें X की value देनी है और जबकि यह X है यह X plus 3 है यह है X plus 1 और यह है X plus 5 ठीक, question में देसे दिया है तो हमें बताना है X value तो एक चीज़ जानते हैं class 9 में भी हमने थिल्स theorem पढ़ा है basic proportionality theorem पढ़ा है तो basic proportionality theorem के साब से अगर कोई triangle में कोई parallel line है तो parallel line जहां से intersect करता है बचे हुए दो line के तो उनके side का ratio बराबर होता है इसका मतलब जहां पर intersecting point है AD upon DB is equal to AE upon EC होगा AD value है X DB value है X plus 1 AE value है X plus 3 और EC value है X plus 5 अब क्या करेंगे हम cross multiplication कर लेंगे ठीक है cross multiplication करेंगे तो X plus 5 जो है जाएगा X के पास यहां हो जाएगा X X plus 5 और इधर X plus 3 के पास जाएगा जो है X plus 3 के पास क्या जाएगा x plus 3 x plus 1 चला जाएगा ठीक ये इसके पास हाजएगा अब एक बार x x के पास जाएगा तो x square फिर एक बार x 5 के पास जाएगा तो 5x फिर यहाँ पर एक बार x, x के पास जाएगा तो हो गया x square फिर एक बार x, x1 के पास जाएगा तो हो गया x बन जाए x फिर एक बार 3x के पास जाएगा तो प्लस का 3x और एक बार 3, 1 के पास जाएगा तो प्लस का 3 अब x square, plus 5x, minus x square, minus x, minus 3x, plus 3, equal to 0 यानि एक साइड ही ले लिया सब्सकुन और माइनस का हम टार। तो हो गया इक स्वाइल, हम लिए यह जे सक लिए ऐसे जा लिए तो माइनस का टार। ठीक है यह माइनस थी होगा तो इधर साइड रहेगा एक्स माइनस थी बचेगा इक्वल टू जीरो एक्स इसक्वल टू थी तो राइट आंसर इस थी देखते हैं कौन सो अप्शन है तो अप्शन नमर ए इस दा राइट आंसर ठीक कि आग़ना है क्वेर इटो कि एब और एड़ लगा फिइस ग्याला नावर फिए फिर्चेंग यार टू कॉप्योंन टेंजेंट टू एंजर बहुत इंपॉटस क्वेशन है मतलब दो स रकल है एक सरकल यह भाषक यह माल लो और एक circle यह है, ठीक, थोड़ा छोटा है, जैसा भी बना दो, यह, अब कहा रहा है, कि इन दोनों के लिए, एक तो AB और CD है, दोनों common tangent है, which touch each other 5.C, तो C पे ही दोनों touch कर रहे हैं, यह C हो गया, ठीक, इसा है, if D lies on AB, मतलब एक AB यहाँ पर बना दो tangent, जो common tangent है, मतलब दोनों के लिए tangent है, यह हो गया A, और यह हो गया B, इसी AB पर D भी है, है ना, दिखा है इसमें, तो EC AB पर D है, यानि, यह C और D इसी पर है, तो given क्या है, कि CD is equal to 4, तो हम जानते हैं, कि अगर कोई circle है इस तरह से, और दो tangent इस तरह से बन रहा है, तो यह line हमेशा, इस line के बराबर होता है, tangents from external point to a circle are equal, इसका मतलब कि DA बराबर CD होगा, यानि, DA बराबर भी हो गया 4, और DB बराबर, DB equal to, यह भी CD होगा, यानि, DB is equal to b हो गया 4 cm, ठीक, तो पूछा है, then, AB is equal to, तो AB की length क्या हो जाएगी, चुकि यह देखो 4 है, तो यह भी 4 हो गया, क्योंकि इस point से 2 tangent बनना है, और यह अगर 4 है, तो यह भी 4 हो जाएगा, क्योंकि इस point से 2 tangent बनना है, तो total AB की length हो जाएगी, 8 cm, यानि, AB is equal to हो जाएगा, 4 plus 4, यानि, 8 cm, ठीक, करना है, बहुत अच्छे से, अग्रा question, question number 9, very important, circle का ही है, तो question number 9 है, कि AB and AC, देखो, एक circle है, ठीक, और इस circle में 2 tangent है, एक इस तरह से है, और एक इस तरह से है, ठीक, तो, ठीक, ये है C, ये है A, ये है B, और यहाँ पे एक O point है, ठीक, कह रहा है कि ये angle जो है, ये angle है, पूरा 120 degree, है ना, तो then OA is equal to, तो OA किसके ब्रावर होगा, ये वाला किसके ब्रावर होगा, ठीक, साथ में और कुछ दिया है इसमें, की, A, C, O, ठीक है, तो अगर ये 120 है, हम जानते हैं कि जो tangent होता है, उससे radius को मिलाने वाला 90 degree होता है, तो ये पूरा इतना angle कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 60 degree, ठीक, एक triangle हमें इस तरह से मिल गया, जो है O, A, और B, हम जानते हैं, B है 90 degree और ये angle है 60 degree, क्या इसमें हम, जो है, हमें निकालना है, क्या निकालना है, O, A, O, A निकालना है, तो क्या इसमें, हम कोई formula लगा सकते हैं, हुआ जो फॉर्मटा हमें हेल्पकरे निकालने में पाई है लेकिन पाई-ठाइड उसके लिए कुछ तो BUT देखते हैं अब चालो इसमेंगे इसका मतलब सीटर में हमें निकालना है तो हम जानते हैं ये हाइपोटिनियस यानी ओ ओ है थीक तो कॉट को चिस्टी क्या होती होन अपं टू स्क्यल टू एफी अपॉन फै一 तो ओ एइफ एइस एक्वल टू क्या हो लोगा एबी इंटु भी यानि ओ एसमारों गाले घृड़े टूल रहाए गा थीक है ना न कि Kurds M नमबर ए इस दा राइट अंसर वे इसकोल टू टू एभी संगा या ठीक है अगला क्वेस्टिन क्वेस्टिन नमबर टैन एसर्शन रीजन है देखते हैं अओ टू दटू टैंजेन्स आज़ ड्रॉन टू आ सर्कल विद एन एक्सेर्णल पॉइंट मतलब एक सर्कल है और इस शर्कल पर दो टैंजेंट एक्सेर्णल पॉइंट से ट्रॉ किये गया है एक यह ठीक और इसी से एक टेंजेंट यह है, दो टेंजेंस ट्रॉक किये हैं, ठीक, इसका मतलब कि अगर इन दोनों की बात करें, मतलब सेंटर पे क्या यह एक टेंजेंट करते हैं, इसका मतलब यहां से अगर हम ड्रॉ करेंगे एक लाइन, ठीक है, सेंटर से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, तो क्या यह वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर होगा, तो हाँ होगा, क्यों? क्योंकि यह पहली बात, साइड बराबर होते हैं, हम जानते हैं, और साइड बराबर होते हैं, 90 डिग्री भी होता है, तो यह दोनों कॉंगरेंट हो जाएंगे, और congruent होने से ये दुनों जो होते हैं equal angle substitution करते हैं ये दुनों की बात कर रहा है इस angle की और इस angle की reason क्या है? अब parallelogram subscribing circle is rhombus तो reason नहीं सही है assertion सही है तो हमारा क्या answer हो जाएगा? जो है assertion A is true but reason is false option number C is the right answer अब ये कैसे होगा? ये हम prove करवा देते हैं हमने बोला कि ये angle बराबर होंगे तो कैसे होंगे? ये angle X के बराबर कैसे होगा? तो चलो हम कर देते हैं इसे prove ये A, B, C, O मान लेते हैं तो in triangle A, O, B and C, O, B अब एक बात दाइए कि सबसे पहले हम जानते हैं कि जो radius होता है वो perpendicular होता है tangent से यानि angle O, A, B is equal to O, C, B होगा दोनो 90 degree होंगे ये वाला angle और ये वाला angle होगा O, A, B, O, C, B 90 degree होगा ठीक तो ये right angle का का काम कर गया दूसरा O, B जो है दोनों में common होगा और दोनों के लिए hypotenuse का का काम कर दिया ठीक है पहला right angle दूसरा आपने उस और O, A is equal to O, C है दोनों का radius है और side का का काम कर दिया क्योंकि दोनों radius हैं तो by R, H, S triangle O, A, B congruent हो जाएगा triangle O, C, B के और congruent होते ही हम कह देंगे angle O, A, O, B is equal to B, A, O, B is equal to C, O, B C, O, B यानि यह angle इस angle के बराबर हो जाएगा आज के लिए इतना ही इसको अभी हम upload कर देंगे देखेएगा